चे लिसुन बात करने वाले हैं बजार के अंदर आपको आज किस तरीक एक्शन देखने को मिल सकता है ृफ्टी-फिटी अच्छा खासा परफॉर्मर कल के दिन रहा आज किस तरह की चाल आपको निफ्टी-फिटी के अंदर बनती है उन जब ज़रैगी खाली 90-50 के जो शेर्स हैं उनके अंदर अच्छा खासा आप मूँ आपको कल के दिन देखने को मिला है काफी सारी खबरे निकल कर आई हैं जो कि कल बजार बंद होने के बाद में हम लोगो प्राप्त हुई हैं उन पर बजार के अंदर आज रियक्शन देखने को मिला है सबसे पहले बात करते हैं मेरे की बजारों की तो डाव जोन्स के अंदर भी जो कल का ट्रेडिंग सेसन देखने को मिला वो पॉजिटिव था तो डाव जोंस के अंदर उठा पटक दिखने को मिल रही थी लगबक 36,432 अंकों से भी उपर के लेवल आपको इसके अंदर दिखने को मिले थे और अप और डाउन का सिलसला बना और गिरावाट के साथ में यह हम लोगों को दिखाए दिया था अब तक लेकिन एक लास्ट जो ट्रुडिंग सेसन रहा है सके अंदर 3G का महोल बनता हो नज़र आए तो एक उम्मीद लगा कर चल सकते हैं कि अमेरे की बाजारों का इंदर 3G देखने को मिले तो अपने बाजारों के अंदर भी एक अच्छा खासा महोल बनता हो नज़र आए चलिए बात कर लेते हैं रियल टेम इंडेक्स फूचर की दो ग्रोवली इस समय किस तरह की किसंगे दिखाए दरे निफ्टि-50 पॉजटिव में है S&P 500 की बात करते हैं तो फ्लैट आपको इस समय दिखाए दरा चैना की बात करते हैं तो फ्लैट कारोबार इस समय दिखने को मिल रहा है चैना A.S.P की बात करते हैं तो तेजी का महौल बना हुआ है तो ओवराल ग्लोबली संकेत पॉजटिव दिखाए दरे कुछ बजारों के इंदर गिरावट है लेकिन कुछ बजारों के इंदर इस समय तेजी का महौल बनता हुआ नजरा रहा है चलिए बात कर लेते हैं उन कंपनियों के बारे में जो कि आज फ्यूचर और आप्शन के इंदर बैन देखने को मिल रही है तो पहली कंपनी है एसकोर्स और दूसरी कंपनी है आईडिया ये दोनों ही कमपनिया आज future and options के अंदर बैन देखने को मिल रही है future and options के अंदर वे ही कमपनिया बैन हो जाती है जिनके open interest हम लोग को बढ़ते हुए नजराते हैं तो ये दो कमपनिया हैं जो की आज future and options के अंदर बैन देखने को मिल रही है तो दोस्तों शिरुवात करते हैं उन shares के बारे में जिनके इंदर खबरे निकल कर आई हैं और कहिन कि आज के दिन हमें reaction देखने को मिल सकता है तो सबसे पहले हमारी company होने वाली है भारती अर्टेल लगातार TG का महोल भारती अर्टेल के इंदर बना हुआ है और कल एक बड़ी खबर निकल कर आई मूडीज की तरफ से इसके इंदर एक बड़ा announcement देखने को मिला तो मूडीज एक rating agency है यह आप हम आपको बताना चाहूं कि मूडीज की तरफ से जो outlook हमें इससे पहले stable देखने को मिल रहा था अब उसे बदल कर positive कर दिया गया है तो बड़ी हलचल भारती अर्टेल के अंदर अब तक देखने को मिली और कहीं न कहीं अगर आप long term के हिसाब से इस company के अंदर hold करते हैं तो आपको अच्छा खासा मूँ share के अंदर जरूर देखने को मिलेगा तो यह stock भी हाँ चर्चाओं में रहने वाला है इस stock को भी आप अपने radar पढ़ सकते हैं इसी तरीके से बात करेंगे अगली company के बारे में तो बाला जी हमाइन से 3164 रुपे के आसपास यह share इससे में trade करता हो नज़रा रहा है और लगबग 137 रुपे की तेजी आपको stock के अंदर देखने को मिली तो आपको बताना चाहूं कि इस company के अंदर एक बड़ी ख़बर निकल कर आई है इस company का जो DM plant है उसका production से start हो चुका है और बड़ी हल चल अब company के business के अंदर देखने को मिलीगी तो बड़ी ख़बर और ख़बर के बाद में अच्छा खासा आप मूँ कहिना कि आज का trading session भी अच्छा खासा होने वाला है पिछले एक मेने की बात करते हैं तो share के अंदर गिरावर देखने को मिली थी इसके अंदर अब तक देखने को मिली है चै मेने की बात करते हैं तो 9% की तीजी आपको share के अंदर देखने को मिली एक साल की बात करते हैं तो लगभग 212% से ज़्यादा का आप मूँ आपको stock के अंदर देखने को मिल चुका है तो यह stock भी हाँ चर्चाओं में रहने वाला है इस stock को भी आप अपने radar पर रह सकते हैं तो बात करने वाले हैं अगली company के बारे में तो SZVN Limited आपको बताना चाहों कि बिहार के अंदर इनका एक power plant है और वहाँ पे काम रुका हुआ था तो काम स्टार्ट हो चुका है इनका जो work है second unit के अंदर और यह जो यहाँ पे power plant है लगभग 1320 मेगा वोट का है तो overall जब production स्टार्ट होता वाँ नजर आता है काम के अंदर हम लोग को तेजी दिखने को मिलती है इस इस टॉक को भी आप अपने रडार पर रह सकते हैं दोस्तों करी पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीज़ेगा चैनल सब्सक्राइब करकर लेना ताकि नहीं वीडियो के नडिफिकेशन सीधे हैं आपके मोबाइल प्निल्स के